गुद्मोर्णिंग स्टुडंस वेल्कम इन्टु स्टांडर्स सेकेंड टेक इट आउट योर मैजिक बूक। मैज की ये वगबूक निकालो उसमें आज आप कोल लास्ट चैप्टर चैप्टर नमबर 15 कौन सा चैप्टर करोगे चैप्टर नमबर 15 ओके चैप्टर का नम क्या है? जो आपने अल्रेडी टेक्स बुक में कम्पलीट कर दिया है, वो आपको इसमें कम्पलीट करना है तो यहाँ पर जो फर्स्ट पॉस्टिन है, वो क्या है? माला इस गोइंग तु स्कूल, ये माला स्कूल पे जाती है और मदर हैस पॉम्डर है, उसकी मा उसको बाल बना देती है माला हैस टू पॉनिटेल, माला को दो चोटिया है लुक एट दे चिल्रन इन योर क्लास आपको अपने स्कूल में सभी बच्चों की हैरस्टाइल देखनी है कि सभी बच्चे कैसी हैरस्टाइल लेकर आते है तो आपको स्कूल में देखना है कि आपके क्लास में ऐसी कोई लड़की है जो एक ही पॉनिटेल लेकर आती है कितनी लड़की है तो हमारे क्लास में 6 लड़की है तो बोक्स में क्या लिखोगे 6 फिर दो चोटी वाले लड़किया कितनी आती है 4 तो आपको यहाँ पर 4 लिखना है और ऐसे बच्चे बाल बना कर कितने आते हैं? 15 तो आपको लिखना है 15 ठीक है? पहले यह box को complete करो फिर filling the blanks तो number of the children with ऐसी ponytail लेकर यह ponytail लेकर आती है वो लड़की ज्यादा है कि यह पॉनिटल लेकर आती है वो ज्यादा है तो 6 number 6 लड़की यह सी लेकर आती है 4 लड़की ऐसे लेकर आती है तो यह ज्यादा हुई यह बाड़ी लड़की तो लिखना है blanks में M.O.R.E. more क्या लिखोगे? More फिर ऐसे बाल बना कर कितने लड़की आते हैं तो बोक्स में देखो कितने थे? 50 तो आपको यहाँ पर लिखना है 50 ओके? Turn your page Page number 76 उसमें question 2 क्या है? We drink water everyday आप पाने पीते हो हरोज आपको सभी लोग को पता ना होगा कि इतने एक ग्लास पानी कितने लोग पिनते हैं? कोई भी नहीं तो आपको सिर्फ dash करना है क्या करोगे? Dash ठीक है? फिर दो ग्लास कितने लोग पिते हैं? कोई भी नहीं तो dash करो 3 glass कोई भी नहीं पीता है तो भी डैश करो फिर कितने है 1, 2, 3, 4 4 glass कितने लोग पीते थे 10 तो आपको यहाँ पर लिखना है 10 लोग फिर इतने glass कौन पीता था 6 glass 12 लोग तो आपको यहाँ पर लिखना है 12 अब यह फिरिंग देखो Number of children who drink 1 glass of water 8 glass पानी कौन पीता है कितने लोग पीते है कितने बच्चे पीते है कोई भी नहीं डैश तो blanks में भी क्या करोगे डैश करोगे फिर 6 glasses कितने लोग पीते थे 6 glasses कितने लोग पीते है 12 तो blanks में क्या लिखोगे 12 The number of children who drink 3 glasses of water तीन ग्लास पानी कितने लोग पीते हैं कोई भी नहीं तो blanks में भी क्या करोगे डैश ओके तो वैसे समझ में आ गया आपको कैसे करना है पहले ये box complete करो और फिर blanks लिखनी है चलो सामने वाले page पे देखो उस पे first question क्या है look at the chart चाट को देखो यहाँ पर items और childrens दिये हैं red balls कितने बच्चे के पास है 35 blue balls किसको पसंद है कितने बच्चे को 87 को green balls 64 को फिर white balls कितने बच्चे को पसंद है 37 को और black balls 93 को फिर ये chart देख लिया अब इस chart का जवाब आपको नीचे देना है which color ball is like the most सबसे ज्यादा most मतलब सबसे ज्यादा कौनसा बच्चे को पसंद है 93 सबसे ज्यादा किसमे है वो देखो आप तो सबसे ज्यादा किसमे है 93 black ball तो यहाँ पर लिखोगे black ball which color ball is like the least least मतलब सबसे कम तो समसे कॉम नंबर कौन सा है इसमें से 35 तो क्या लिखोगे red balls तो blanks में लिखो red balls ओके फिर से आपको चार्ट को देखना है कि school bus में कितने बच्चे आते है 47 when में कितने बच्चे आते है 39 auto rickshya में 13 motorcycle में 84 cycle में कितने बच्चे आते है 63 ठीके अब ये चार्ट आपने देख लिए आची तरह से अब ये blanks का जवाब दो मेरे को चलो how many children come to school by auto auto में कितने बच्चे आते है तो auto के सामने वाले box में आपको देखना है 13 तो blanks में लिखो 13 which vehicle is preferred more school bus और one ज्यादा बच्चे bus में आते है या when में आते है तो दोनों में देखो school bus में आते है 47 when में आते 39 तो ज्यादा किस में हुए 47 school bus में तो यहाँ पर लिखो school bus how many children in comes to school by motorcycle and auto motorcycle में कितने बच्चे आते 84 तो आपको यहाँ पर लिखना है 84 और cycle में कितने बच्चे आते है 63 तो यहाँ पर आपको लिखना है 63 दोनों का प्लस करोगे 84 और 63 का प्लस करो तो क्या आता है 97 तो 97 आपको इस लेंक्स में लिखना है ओके समझ में आ गया चलो turn your page page number 78 निकालो उसमें क्या है vegetables के name दिये है और सभी children's कितने को कौन साथ vegetable पसंद है वो लिखा है टोमेटो कितने बच्चे को पसंद है 98 potato 89 onion 67 बच्चे को पसंद है pumpkin 43 spinach 73 ओके अभी table देख लिया अभी ये blanks करना है हमको which vegetable you like the least least मतलब सबसे कम सबसे कम कौन सा number है 43 उसके सामने कौन सा vegetable है pumpkin तो blanks में क्या लिखोगे pumpkin which vegetable is like more tomato और potato सबसे ज्यादा क्या पसंद है बच्चे को tomato या potato दोनों के नंबर देखो tomato 98 potato 89 तो सबसे किस में ज्यादा है 98 tomato में तो क्या लिखोगे tomato which vegetable is like the most most मतलब सबसे ज्यादा किस vegetable पसंद है बच्चो को तो सबसे ज्यादा नंबर किस में है 98 tomato में तो tomato यहाँ पर लिखोगे ओके तो वैसे यह जो पूरा चेप्टर है वैसे इसमें exercise आपको ऐसी करनी है तो अभी जो यह exercise है फिर सामने वाले यह page पे है exercise वो और यह जो exercise है last page पे इस पे आपको क्या करना है कि जानिवारी मैने में कितने बच्चे का बढ़ दे आता है तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ 24 बच्चे का बढ़ दे आता है फिर मैं पूछू कि फेबरू बारी में कितने बच्चे का बढ़ दे आता है 84 तो यहाँ पर आपको लिखना है 84 वेसे आपको यह table पहले बनाना है अच्छी तरह से फिर उसमें से यहाँ पर आपको answer देना है जैसे मैंने आगे आपको समझाया ना exercise में वेसे ही आपको complete करना है तो page chapter number 15 how many quantities आपको magic book में complete करना है workbook में ठीक है thank you बच्चो thank you very much bye